तो दोस्तों अगर आप इस तरह के thumbnails क्रिएट करना चाहते हैं अपने मोबाइल पर तो ये वीडियो आपके लिए है। इस तरह के आप एच डी thumbnails क्रिएट कर सकते हैं अपने मोबाइल पर आसानी से। आज के इस वीडियो में बताने वाला हूं कि कैसे आप फ्री में एक प्रोफेशनल thumbnail क्रिएट कर सकते हैं और वो भी अपने मोबाइल पर। तो दोस्तों इस वीडियो में मैं सिर्फ मोबाइल के रिलेटेड ही बताने वाला हूं कि कैसे आप मोबाइल में फ्री में thumbnail क्रिएट कर सकते हैं एच डी वाला। तो लैपटॉप का मेथड मैं नेक्स्ट वीडियो में कवर करने वाला हूं। अगर आपको नेक्स्ट वीडियो देखना है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप देख सकते हैं। उसमें मैंने बताया कि कैसे आप लैपटॉप के जरिए एक अच्छा वाला thumbnail क्रिएट कर सकते हैं फ्री में, ठीक है। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Mahesh Sulakhe और अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस करना। ऐसे ही YouTube रिलेटेड अगर आप वीडियोज़ देखना चाहते हैं तो। अगर वीडियो आपको थोड़ा सा भी पसंद आता है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिएगा। हमारी जो मेहनत है उसे थोड़ा सा सफल कीजिएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और चलते हैं मेरे मोबाइल स्क्रीन के पास। दोस्तों सबसे पहले आपको क्या करना है, एक एप्लीकेशन है उसका नाम है पिक्सल लैब। ये एंड्रॉयड और आईफोन दोनों पर अवेलेबल है, वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं प्ले स्टोर से। ये टोटली फ्री है, आपको इससे कुछ भी चार्जेस देने की ज़रूरत नहीं है। आप इजीली फ़ोटोज सेव कर सकते हैं अपनी गैलरी में। तो सबसे पहले आपको इंस्टॉल करना है और उसके बाद में आपको यहाँ पर गाइस, यहाँ पे जो तीन डॉट्स है ना, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। सबसे पहले आप जब भी इमेज इंपोर्ट करते हो गैलरी से, आपको इसी ऑप्शन से जाना है। तीन डॉट्स है ना, यहाँ पे क्लिक करना है, यूज़ इमेज फ्रॉम गैलरी। तो मैं गैलरी से एक फ़ोटो सेलेक्ट करता हूँ। तो उसके लिए आपको क्या करना है, इस तरह के फोटोज़ अपने क्लिक करके रखना है। उसके बाद में आपको जो YouTube को जो रेशियो चाहिए ना, सिक्सटीन इस टू नाइन चाहिए। तो यहाँ पे देख सकते हैं आप बहुत सारे रेशियोज है, वन इस टू वन है, सब कुछ। मैं अभी यहाँ पे जो मूवमेंट कर रहा हूँ ना, ये वाला, आपको सिक्सटीन इस टू नाइन को सेलेक्ट करना है। और यहाँ पे देख सकते हैं आप अभी एडजस्ट कर सकते हैं फोटो को, ठीक है। तो मैं फिलहाल इसे एडजस्ट कर रहा हूँ और अगर आपको ठीक लगे तो आप ओके के ऊपर क्लिक कीजिएगा। तो जैसे आप ओके करेंगे तो आपका जो फोटो है यहाँ पे आ जाएगा, प्रीव्यू दिखेगा आपको यहाँ पे, ठीक है। उसके बाद में जब भी आप फोटोज़ दूसरा आपको अगर आपको कुछ फोटोज़ चाहिए तो आप यहाँ पे प्लस मार्क है ना, इसके ऊपर आप क्लिक कीजिएगा। यहाँ पे देख सकते हैं आप बहुत सारे ऑप्शंस हैं, शेप्स है, स्टिकर है। फ्रॉम गैलरी पर से जाकर हम लोग यहाँ पे क्या करेंगे, एक मेरे पास शेडो का फ़ोटो है, इसे हम लोग अभी यहाँ पे ऐड करने वाले हैं। तो फिलहाल अभी शेडो इस तरफ है लेफ्ट साइड में, तो मैं इसे राइट साइड में लेना चाहता हूँ, तो इसे आपको घुमाना है बस। और सेम आपको रेशियो भी सेट करना है सिक्सटीन इस टू नाइन और ओके के ऊपर क्लिक कीजिए और यहाँ पे आ जाएगा। अब आपको क्या करना है, इसको यहाँ इस तरह से सेट करना है ताकि थोड़ा सा फोटो अच्छी तरह से लगे। ओके, तो सेट हो चुका है। उसके बाद में गाइस आपको क्या करना है, यहाँ पे एक ऑप्शन है, इसे आपको लॉक करना है, यानी कि जो पीएनजी इमेज है यहाँ पे इसे लॉक करना है। और उसके बाद यहाँ पे जो टेक्स्ट न्यू टेक्स्ट है ना, इसे आपको ऊपर लेना है, ऊपर लेके छोड़ दीजिए, तब यहाँ पे जो टेक्स्ट है यहाँ पे दिखेगा आपको, ठीक है। अब आपको इसे एडिट करना है। एडिट करने के लिए तो गाइस सबसे पहले आपको क्या करना है, यहाँ पे जो ए लिखा है ना, इसके ऊपर क्लिक करना है।
जैसे आप क्लिक करेंगे यहाँ पे आपको एडिट का ऑप्शन आएगा, डिलीट कर सकते हैं। इसी जो टेक्स्ट है अगर आप बनाते हैं उसको आप कॉपी भी कर सकते हैं। और भी बहुत सारे ऑप्शंस है, अगर मैं पूरे ऑप्शंस बताता बैठूंगा तो वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा और आप बोर हो जाओगे। तो मैं फटाफट से आपको एक thumbnail बना के दिखा दूंगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो एडिट के ऊपर आपको क्लिक करना है। यहाँ पे जो न्यू टेक्स्ट है ना इसे आप डिलीट कीजिएगा और create, C R E A T E, create, done, okay. और इसे क्या करना है गाइस, हमको एक background ऐड करना है। तो यहाँ पे एक background का ऑप्शन है, उसके ऊपर क्लिक कीजिएगा, एक background आ जाएगा और एनेबल कीजिएगा और उसके बाद आप background का कलर भी चेंज कर सकते हैं। तो मैं फिलहाल यहाँ पे ऑरेंज या फिर गोल्ड कलर ले रहा हूँ, आपको जो मर्जी कलर आए आप ले सकते हैं। और उसके बाद में मैं अभी क्या करने वाला हूँ, यहाँ पे थोड़ा सा लेफ्ट और राइट पैडिंग को ऐड करने वाला हूँ। आप जितना चाहिए आप उतना रख सकते हैं। ओके के ऊपर क्लिक कीजिएगा। और उसके बाद गाइस अब आपको फॉन्ट अगर चेंज करना है तो भी चेंज कर सकते हैं। यहाँ पे बहुत सारे फॉन्ट्स हैं, आप उसे यूज़ कर सकते हैं। फिलहाल मैं अभी अमरनाथ बोल्ड को यूज़ कर रहा हूँ, ओके कर रहा हूँ। तो मेरा जो पहला वाला जो टेक्स्ट है वो रेडी हो चुका है। और भी कई सारे ऑप्शंस यहाँ पे है, आप उसे ऐड कर सकते हैं। इफेक्ट्स है और उसके बाद में यहाँ पे जो हेक्सागॉन है ना उसके ऊपर भी आप देख सकते हैं कि आप ड्रॉ कर सकते हैं। शेप्स है, स्टिकर्स है बहुत सारे अवेलेबल, आप इन स्टिकर्स को यूज़ भी कर सकते हैं अपने thumbnail पर। फिलहाल मैं कुछ नहीं यूज़ कर रहा हूँ। फिलहाल मेरा एक टेक्स्ट रेडी हो चुका है। और नीचे यहाँ पे एक छोटा सा कर्व है ना, जो क्रिएट के नीचे दिख रहा है आपको, इस टेक्स्ट को इस तरह से घुमा सकते हैं, ठीक, यहाँ पे आप रख दीजिएगा। अब आपको क्या करना है, इसे कॉपी कर लेना है। आप कॉपी करेंगे और यहाँ पे रख देंगे और इसे आपको फिर से एडिट करना है ताकि आपका थोड़ा सा टाइम बच जाए। तो दोस्तों इस तरह से आप कॉपी पेस्ट करके अपना जो thumbnail है इजीली और फास्ट तरीके से जल्दी से अपना एक एच डी thumbnail बना सकते हैं। अगर आपको background में कुछ फ़ोटो वगैरह यूज़ करना पसंद नहीं है तो सिर्फ आप कीवर्ड्स यानी कि जो वर्ड्स है उसको ही आप लेकर एक अच्छा सा thumbnail बना सकते हैं। बस एक अच्छा सा background सेलेक्ट कर लीजिएगा और उसके बाद में आप, और एक बात बताना चाहूँगा, ज़्यादा जो वर्ड्स है उसमें भर भर के मत डालिएगा ताकि पढ़ने वालों को क्या होता है जल्दी से क्या पढ़ना है और पूरा भर भर के आप डाल देंगे तो क्या होगा, thumbnail में जो आप लिखते हैं वो छोटा हो जाएगा, ठीक है। तो मैंने अभी जो जैसे बनाया है ना, जस्ट आपको एक चार पांच वर्ड्स लिखना है, जैसे कि create professional H D thumbnail, बस इतना ही लिखना है आपको, ठीक है। तो इससे क्या होता है कि वीडियो के अंदर क्या है ईजिली पता चल जाता है। तो गाइस इस तरह से आप एक professional H D thumbnail create कर सकते हैं पिक्सल लैब को यूज़ करके। ये टोटली फ्री है, आपको मैं सेव करके भी दिखाता हूँ और गैलरी में कैसे दिखता है वो भी दिखाता हूँ। तो चलिए सेव करते हैं और देखते हैं कैसे दिखता है आपका thumbnail. तो सेव पर क्लिक करना है, सेव एज इमेज, और उसके बाद में इमेज फॉर्मेट जेपीजी है, आप पीएनजी भी कर सकते हैं। और उसके बाद जो क्वालिटी है इमेज की वो यहाँ पे आप सेलेक्ट कर सकते हैं। मैं फ़िलहाल ले रहा हूँ अल्ट्रा, ठीक है। और ऊपर आप देख सकते हैं ऑप्शन है save to gallery, save to gallery पर क्लिक कीजिएगा, आपका जो thumbnail है वो आपकी गैलरी में सेव हो जाएगा। अगर वीडियो आपको थोड़ा सा भी पसंद आता है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिएगा। हमारी जो मेहनत है उसे थोड़ा सा सफल कीजिएगा।